नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का MY CHANNEL MY KNOWLEDGE में और मेरा नाम है PintuBhardwaj। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आप सभी के लिए। अगर आप एक pf के मेंबर हैं, यानी कि अगर आपके पास एक pf का अकाउंट है तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता ही है कि हमें अपने pf Account में अपनी nominee को ऐड करना कितना जरूरी है। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली किसी भी pf मेंबर की डेथ होती है तो उनके फैमिली मेंबर को उनका pf का अमाउंट क्लेम करने में कोई प्रॉब्लम ना आए, इसके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि हमें अपने pf Account में अपने nominee को ऐड करना चाहिए। तो दोस्तों इसका जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन है, ई के वाई सी द्वारा आप बड़े ही आसानी से अपनी nominee को अपने pf Account में ऐड कर सकते हैं। इसके रिलेटेड मैं ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो बना चुका हूं, स्टेप बाय स्टेप आपको मैंने बताया है कि कैसे आप अपनी nominee को अपने pf Account में ऐड कर सकते हैं। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और ऊपर आई बटन में ऐड किया हुआ है, आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैंने उस वीडियो को जब बनाया तो उस वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए, यानी कि बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए। उन सभी क्वेश्चंस को आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और उसका आपको आंसर भी करूंगा। क्वेश्चन नंबर वन, मुझसे कई बार ये पूछा गया है कि सर जब हम अपने nominee को ऐड करते हैं तो वहां पे एक ऑप्शन आता है Having Family का, वहां पे हमें दो ऑप्शन आते हैं यस या नो, तो हमें इनमें से कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहिए और अगर हम इन दोनों में से कोई भी सिलेक्ट करते हैं तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है। और क्वेश्चन नंबर टू ये पूछा जाता है कि हम जब अपने nominee को ऐड करते हैं तो EPF में जो nominee हम ऐड कर रहे हैं क्या हमें वही nominee EPS में भी ऐड करना पड़ेगा? तो इसका भी आंसर मैं आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। साथ के साथ मुझसे कई बार ये भी क्वेश्चन किया गया है कि अगर हमने अपनी nominee को एक बार ऐड कर दिया तो क्या हम उसको एडिट कर सकते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर भी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। और साथ के साथ मुझसे एक और क्वेश्चन किया जाता है कि सर अगर मैंने अपनी nominee को मैरिज से पहले ऐड किया था अपने pf Account में और अब मेरी मैरिज हो चुकी है तो क्या मुझे इस ये ज़रूरत है कि मैं अपनी nominee को फिर से चेंज करूं? तो दोस्तों ये चारों क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन चारों क्वेश्चंस के आंसर देने वाला हूं। चलिए दोस्तों, तो अब हम बात करते हैं कि Having Family में हमें यस सेलेक्ट करना चाहिए या नो। तो दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूं कि अगर आपकी फैमिली है, यानी कि आपके पेरेंट्स, यानी कि फादर है, मदर है, आपकी वाइफ है, आपके बच्चे हैं या बच्चों के भी बच्चे हैं, अगर इस तरह की कोई फैमिली है तो आप यहाँ पे यस सेलेक्ट करेंगे। और अगर आपकी फैमिली नहीं है, यानी कि आप अकेले हैं, आपके ना पेरेंट्स है, ना आपकी वाइफ है, ना आपके बच्चे हैं, आपका कोई भी नहीं है, तो आप यहाँ पे नो सेलेक्ट करेंगे। अब इन दोनों में डिफरेंस मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप यहाँ पे यस सेलेक्ट करते हैं तो आप अपनी फैमिली में से किसी भी मेंबर को आप एज अ nominee इसमें ऐड कर सकते हैं और इसमें अगर आप चाहते हैं तो मल्टीपल nominee को भी ऐड कर सकते हैं, यानी कि अपनी फैमिली के एक से ज़्यादा मेंबर को भी एज अ nominee ऐड कर सकते हैं और उसी टाइम आप डिसाइड कर सकते हैं कि किसको कितना परसेंट देना है।
उसके बाद आप बात करते हैं कि अगर आप यहाँ पे नो सेलेक्ट कर लेते हैं तो क्या होगा। अगर आप यहाँ पे नो सेलेक्ट कर लेते हैं तो आप किसी भी एक पर्सन को अपने nominee में ऐड कर सकते हैं और आपको उसी पर्सन को 100% शेयर देना पड़ेगा, यानी कि आप एक से ज़्यादा वहाँ पे ऐड नहीं कर सकते हैं, 100% शेयर आपको सिर्फ उसी पर्सन को देना पड़ेगा। तो अगर आप नो सेलेक्ट कर रहे हैं तो आप जिस पर्सन को वहाँ पे मेंशन कर रहे हैं एज अ nominee उसको आप 100% शेयर ही देंगे, वहाँ पे आप मल्टीपल nominee ऐड नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन के बारे में, जिसमें मेरे से पूछा जाता है कि सर क्या EPF और EPS में सेम nominee को फिल करना जरूरी है या हम अलग-अलग कर सकते हैं। तो दोस्तों इस चीज़ को आप ध्यान रखिए कि अगर आप अपने nominee को ऑनलाइन ऐड कर रहे हैं तो आप अपने nominee को EPF में और EPS में दोनों जगह अलग-अलग कर सकते हैं, यानी कि EPF में अलग nominee को ऐड कर सकते हैं और EPS में अलग nominee को ऐड कर सकते हैं। ये जरूरी नहीं है कि आपको दोनों जगह सेम nominee को ही ऐड करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, जिसमें मेरे से पूछा जाता है कि क्या सर अगर मैं अपने nominee को एक बार अपने pf Account में जाके ऐड कर देता हूं तो क्या मैं उसको एडिट कर सकता हूं। तो दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूं कि आप जो भी nominee वहां पे ऐड करते हैं उसको आप एडिट नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो भी चेंजेस आप चाहते हैं उस चेंजेस के साथ आप नया nominee वहां पे ऐड जरूर कर सकते हैं, क्योंकि जब भी आप वहां पे ई nomination वाले पेज पे जाएंगे तो वहां पे आपको न्यू ऐड nominee का आपको एक ऑप्शन मिलेगा, जिस पे क्लिक करके आप वहां पे नया nominee ऐड कर सकते हैं। जैसे ही आप उसको सक्सेसफुली ऐड कर देते हैं तो आपका जो पुराना nominee था वो ऑटोमेटिकली इनवैलिड हो जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। तो दोस्तों कई बार मेरे से पूछा जाता है कि सर मैंने अपने pf Account में अपनी nominee को मैरिज से पहले ऐड किया था, यानी कि मैंने अपने पेरेंट्स यानी कि फादर या मदर में से किसी को ऐड किया था, तो अब मेरी मैरिज हो चुकी है, तो क्या मुझे nominee चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप सभी को बता देना चाहता हूं कि EPFO के अकॉर्डिंग अगर आप nominee को ऐड कर रहे हैं अपनी मैरिज से पहले तो आप अपने पेरेंट्स का नाम दे सकते हैं, लेकिन अगर आपकी मैरिज हो जाती है तो EPFO का कहना यह है कि आपका EPS का जो अकाउंट है उस पर सिर्फ आपके वाइफ और आपके बच्चे का ही हक है। तो अगर आपकी मैरिज हो जाती है तो हाँ आपको अपने nominee को चेंज करना पड़ेगा और आप अपने EPF या EPS दोनों में आप अपनी वाइफ या बच्चे का नाम दे सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं तो EPS में सिर्फ आप अपनी वाइफ का नाम चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको चेंज करना ही पड़ेगा। तो आप सिंपली क्या करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप एडिट तो नहीं कर सकते हैं एग्जिस्टिंग को, लेकिन आप न्यू nominee वहां पे ऐड कर सकते हैं, जिससे आपकी जो पुरानी वाली nomination होती है वो इनवैलिड हो जाएगी और न्यू जो nomination आप वहां पे ऐड करते हैं अगर वो सक्सेसफुली हो जाता है तो वो आपका वैलिड रहेगा। तो दोस्तों ये चार क्वेश्चंस थे जो कि मेरे से कई बार पूछे गए हैं और कंटिन्यूसली पूछे जाते हैं, तो मुझे लगा कि मुझे इसके ऊपर एक वीडियो बनानी चाहिए और आपको डिटेल में बताना चाहिए, आपकी कंफ्यूजन दूर करनी चाहिए। तो इन चारों क्वेश्चंस के आंसर मैंने आपको आज दे दिए। लेकिन दोस्तों जाने से पहले मैं आपको एक और एडवाइस देना चाहता हूं कि जब आप अपने nominee को अपने pf Account में जाके ऐड कर रहे हैं तो आपने वहां पे कोई भी डिटेल गलत नहीं देनी है। यानी कि मान लीजिए Having Family में अगर आपकी फैमिली है और आप वहां पे नो सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपका जो nominee है वो इनवैलिड ही माना जाएगा, क्योंकि आपकी फैमिली है लेकिन आपने वहाँ पे गलत डिटेल वहाँ पे एंटर की है। लेकिन मान लीजिए आपकी फैमिली नहीं है लेकिन आप वहाँ पे यस कर देते हैं और एज अ फैमिली किसी को वहाँ पे ऐड कर देते हैं और बाद में ये पाया जाता है कि वो आपके फैमिली का मेंबर नहीं है, तो भी आपकी जो nominee है, जो आपका nominee आपने जिसको ऐड किया है वो इनवैलिड ही माना जाएगा। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आप कोई भी डिटेल वहाँ पे गलत ना दें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था और उम्मीद करता हूँ कि आज की इस वीडियो में जो जानकारी मैंने आपको दी वो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो दोस्तों जाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बटन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, क्योंकि इसी तरह की लेटेस्ट और अच्छी अच्छी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।